जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। आज की सबसे बड़ी न्यूज़ और सबसे बड़ी खबर जो आपके लिए मैं लेकर आया हूं वो है यहां पर रेलवे group d के अंदर आपको यहां पर फिर से 2023 के अंदर डेढ़ लाख प्लस पदों पर भर्ती देखने को मिलेगी, क्योंकि 2024 के अंदर लोकसभा चुनाव है और लोकसभा चुनाव से पहले पहले आप देख लीजिएगा आपको डेढ़ लाख प्लस पदों पर यहाँ पर भर्ती देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर वेटिंग लिस्ट क्लियर नहीं हो पा रही है। देखिए आप आज ट्विटर कैंपेन हमारा हुआ है और यहाँ पर पिछली दो बार हमने ट्विटर कैंपेन कर दिया है और ये तीसरा ट्विटर कैंपेन था, जिसके बाद भी यहाँ पर सरकार पर या रेल मंत्री पर या रेलवे मंत्रालय पर कोई फर्क यहाँ पर नहीं पड़ रहा है। सारी चीज़ों को एक एक करके मैं यहाँ पर आपके सामने डिटेल करूँगा। तो अगर आप चैनल पर आज पहली बार आए हैं और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हर एक रेलवे group d और रेलवे एग्जाम से जुड़ी हुई हर एक जानकारी और हर एक यहाँ पर मटेरियल आपको मिलता है। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारे द्वारा कोई भी वीडियो अगर आता है तो उसका पहले, सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर आखिर रेलवे में डेढ़ लाख प्लस भर्तियाँ कैसे आएंगी। तो देखिए यहाँ पर जो railway group D waiting list का मामला चल रहा है, इस पर पहले तो यहाँ पर कोई भी टीचर सामने नहीं आया, कोई भी यहाँ पर बड़ा एजुकेटर सामने नहीं आया कि इस चीज़ को, इस मुद्दे को यहाँ पर अच्छे से यहाँ पर रिप्रेजेंट कर सके। छात्रों ने अपने ही बल पर इस पूरी मुहिम को रखा और काफ़ी जो कुछ न्यूज़ चैनल हैं, जैसे कि मैं बात करूं न्यूज़ तक की, जिसमें कि हमारी निधि तनेजा जी ने यहाँ पर काफ़ी सहयोग किया और मैं उनका दिल से आभार भी करता हूं कि उन्होंने इतने पोटेंशियल तरीके से इस चीज़ को सबके सामने रखा है। लेकिन फिर भी सरकार पर इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ा। देखिए पिछली बार जो ट्विटर कैंपेन हुआ, पहली बार यहाँ पर दस लाख प्लस ट्वीट किए गए, दूसरी बार जब यहाँ पर ट्विटर कैंपेन हुआ उसमें भी यहाँ पर लगभग ग्यारह लाख प्लस ट्वीट यहाँ किए गए और आज भी यहाँ पर लगभग दस लाख प्लस ट्वीट आज भी हुए हैं। तो यहाँ देखिए इतने ट्वीट होने के बाद भी रेल मंत्री या फिर हम कहें कि हमारी सरकार को नज़र नहीं आ रहा है कि आखिर छात्रों के साथ यहाँ पर किस तरह का छलावा किया जा रहा है। पहले तो आप एक वैकेंसी का नोटिफिकेशन निकालते हैं 2019 के अंदर, फिर आपको यहाँ पर बताया जाता है कि आपने कोई नोटिफिकेशन निकाला था, नहीं तो आप जिस दिन नोटिफिकेशन निकाल देते हैं ना उसी दिन यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हो जानी चाहिए कि आखिर आपने कोई नोटिफिकेशन निकाला है और नोटिफिकेशन के साथ ही ये चीज़ें तय हो जानी चाहिए कि कब इसका एग्जाम लिया जाएगा और कब तक इस वैकेंसी को पूरा करा लिया जाएगा, कब तक अपॉइंटमेंट यहाँ पर दे दिए जाएंगे। लेकिन उसके बारे में आप सिर्फ आपने एक नोटिस निकाल दिया, क्योंकि आपके 2019 के अंदर आपके चुनाव थे, चुनाव से पहले आपने ये नोटिफिकेशन निकाला और कहा कि जल्द से जल्द इस वैकेंसी को पूरा करा लिया जाएगा। चुनाव से पहले आप तीन चार पाँच महीने पहले वैकेंसी निकाल देते हैं और वैकेंसी निकालने के बाद आप ये भी नहीं बताते कि एग्जाम कब होगा। छात्र यहाँ पर खुश हो जाते हैं यहाँ पर डेढ़ लाख प्लस वैकेंसीज देखकर, लगभग एक लाख चालीस हज़ार वैकेंसी देखकर, क्योंकि आपने यहाँ पर मिनिस्टेरियल कैटेगरी की वैकेंसी निकाली, एनटीपीसी की वैकेंसी निकाली और साथ ही साथ यहाँ पर रेलवे group d की वैकेंसी भी आपने निकाली। तो इस तरह से आप वैकेंसी निकालते हैं 2019 के अंदर और फिर यहाँ पर चुनाव आ जाता है। चुनाव होने के बाद यहाँ पर आपकी फिर भी वैकेंसी का जो आपका एग्जाम है वो नहीं होता है। उसके बाद भी छात्र यहाँ बार बार ट्विटर कैंपेन करते हैं, फिर आप यहाँ पर एग्जाम लेते हैं। यानी कि छात्र को यहाँ पर छात्र पढ़ेगा या ट्विटर कैंपेन करेगा? छात्र यहाँ ट्विटर कैंपेन के लिए जो है रेलवे के फॉर्म भरता है या फिर एग्जाम देने के लिए भरता है या नौकरी लेने के लिए भरता है? मुझे तो ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है। ये चीज़ मुझे रेलवे प्रशासन या रेल मंत्रालय यहाँ पर इस चीज़ का क्लैरिफिकेशन दे कि क्या यहाँ पर छात्र ट्विटर कैंपेन करने के लिए रेलवे का फॉर्म भरता है क्या? यहाँ पर चार साल पाँच साल में आपकी वैकेंसी पूरी नहीं हो पाती है, आप टाइम पर एग्जाम नहीं ले पाते हैं, आप टाइम पर एग्जाम कैलेंडर नहीं देते हैं, और अगर आप यहाँ पर एग्जाम ले लेते हैं तो उसके बाद आप रिजल्ट सही से नहीं देते, रिजल्ट में भी इतनी खामियां आती हैं। रिवाइज रिजल्ट के लिए छात्रों को यहाँ पर फिर ट्विटर कैंपेन करना पड़ता है, सड़कों पर तक यहाँ पर छात्र उतर गया है रिवाइज रिजल्ट के लिए। एनटीपीसी के रिजल्ट के लिए आपने देखा कि छात्र यहाँ आपकी रेल पटरियों पर, सड़कों पर उतर गए और उसका यहाँ पर नतीजा क्या हुआ आपके सामने है। यानी कि आप ना तो एग्जाम टाइम पर ले रहे हैं, ना एग्जाम का कैलेंडर यहाँ दे रहे हैं, और अगर आपने एग्जाम ले लिया तो एग्जाम लेने के बाद आप रिजल्ट जो है वो भी आप सही तरीके से नहीं दे रहे हैं, और जो प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को भी यहाँ पर सही तरीके से जो है पूरा नहीं कर रहे हैं। जो यहाँ देश का सबसे बड़ा एग्जाम है यूपीएससी का एग्जाम, आईएएस आईपीएस के लिए जो एग्जाम होता है, वो एग्जाम भी यहाँ पर उसके अंदर भी वेटिंग लिस्ट होती है, जिसमें कि यहाँ पर छात्रों के लिए एक अलग से वेटिंग लिस्ट होती है। मान लीजिए कोई छात्र है जो कि यहाँ कट ऑफ से दो या तीन नंबर से रह गया है, क्या उस वो लायक नहीं है उस एग्जाम के या उस पोस्ट के? वो भी लायक है, लेकिन दो या तीन नंबर कम होने की वजह से वो उससे बाहर हो गया, उस कट ऑफ से बाहर हो गया, लेकिन फिर भी उस एग्जाम के लिए भी यहाँ पर एक वेटिंग लिस्ट रखी जाती है। तो क्या रेलवे के एग्जाम में, यानी कि रेलवे जब इतने सालों से वेटिंग लिस्ट रखता था, तो क्या इस बार वेटिंग लिस्ट नहीं रखी जा सकती थी? रेलवे भी यहाँ पर वेटिंग लिस्ट रख सकता था कि यहाँ पर, क्योंकि देखिए रेलवे group d का जॉब है, यहाँ पर कोई इतना बहुत बड़ा जॉब भी नहीं है कि यहाँ पर छात्र इस जॉब को छोड़कर ही नहीं जाए। अब यहाँ पर क्या होगा कि देखिए आने वाले कुछ महीनों में या साल भर के अंदर आप देखिएगा कि रेलवे का जो छात्र है, रेलवे group d का जो स्टूडेंट है, उसी ने यहाँ पर एनटीपीसी का फॉर्म भी लगा हुआ है। अब यहाँ पर एनटीपीसी के अंदर भी उसने मेरिट बनाई है। अब एनटीपीसी की वैकेंसी आपने कहा कि एनटीपीसी की हम ज्वाइनिंग दे देंगे रेलवे group d के पीईटी से पहले, और रेलवे group d का पीईटी भी आपने करा लिया, लेकिन अभी तक यहाँ पर एनटीपीसी की जो कंप्लीट ज्वाइनिंग है वो आपकी नहीं हो पाई है। और आप कहते हैं कि यहाँ पर जो है आप एनटीपीसी से, यानी कि एनटीपीसी की जो ज्वाइनिंग है वो यहाँ पर रेलवे group d के पीईटी से पहले दे देंगे। आपने पीईटी भी करा लिया और अभी तक एनटीपीसी की कंप्लीट ज्वाइनिंग आपने नहीं दी है, जबकि एनटीपीसी और रेलवे group d के अंदर कॉमन स्टूडेंट बैठा हुआ है। ज़्यादा नहीं भी करें तो हम कम से कम पच्चीस से तीस हज़ार स्टूडेंट ऐसा है जो कि दोनों एग्जाम में कॉमन रूप से बैठा हुआ है और दोनों एग्जाम में उसने अपनी मेरिट बनाई है। अब वो स्टूडेंट, अगर ऐसा स्टूडेंट कम से कम पच्चीस हज़ार, हम पच्चीस हज़ार छोड़ लीजिए, आप बीस हज़ार भी ऐसा स्टूडेंट है तो बीस हज़ार सीटें तो आपकी डायरेक्ट चली जाएंगी। यहाँ पर अगर जैसी उनकी एनटीपीसी की ज्वाइनिंग आएगी छः महीने बाद या सात महीने बाद या साल भर बाद, तो वो यहाँ पर रेलवे group d की जॉब को तो छोड़कर ही जाएंगे। बीस पच्चीस हज़ार सीटें तो डायरेक्ट ऐसे ही जाएंगी। और इसके अलावा देखिए एसएससी जीडी है, एमटीएस है, और यहाँ पर और भी बहुत सारी स्टेट एग्जाम्स है, और भी काफ़ी सारे एग्जाम्स हैं जो कि यहाँ पर टाइम टू टाइम चलते रहते हैं, उनमें भी यहाँ पर छात्र जाएंगे रेलवे group d की जॉब को छोड़कर। यानी कि अगर हम मोटा मोटा ले तो यहाँ पर इस वैकेंसी से कम से कम यहाँ पर चालीस से पचास हज़ार लगभग चालीस हज़ार तो मैं आपको बता ही रहा हूँ, और हो सकता है ये आंकड़ा पचास हज़ार तक भी चला जाए। यानी कि रेलवे group d की जॉब को छोड़कर जाने वाले जो स्टूडेंट हैं वो यहाँ पर साल डेढ़ साल के अंदर यहाँ पर लगभग चालीस से पचास हज़ार स्टूडेंट ऐसा है जो कि यहाँ पर जॉब को छोड़कर चला जाएगा रेलवे group d के। और जब वो चालीस पचास हज़ार स्टूडेंट चला जाएगा तो ये चालीस पचास हज़ार जो सीटें हैं आपकी अगली वैकेंसी में ऐड कर दी जाएंगी। सरकार की यही मंशा है, इसके पीछे और कोई मंशा नज़र नहीं आती है। यहाँ पर चालीस पचास हज़ार सीटें ऐड करके आपको अगली वैकेंसी में ये कह दिया जाएगा कि देखिए हमने फिर से यहाँ पर रेलवे के अंदर यहाँ पर लाखों वैकेंसीज निकाल दी, यानी कि डेढ़ लाख वैकेंसी हमने निकाल दी। अरे ये डेढ़ लाख वैकेंसी आपने नई नहीं निकाली है, ये तो आपने पिछली जो वैकेंसी थी उसी में से यहाँ पर आपने जो है पचास हज़ार सीटें यहाँ पर बचाकर इस वैकेंसी में ऐड कर दी हैं, क्योंकि यहाँ पर चालीस पचास हज़ार सीटें आपकी रह जाएंगी क्योंकि आप वेटिंग लिस्ट ही नहीं दे रहे हैं। अब अगर आप वेटिंग लिस्ट नहीं रखेंगे तो जो दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर से जो कैंडिडेट यहाँ पर रह गया है उसको यहाँ पर कोई मौका ही नहीं दिया जाएगा। जब मौका ही नहीं दिया जाएगा तो वो सारी सीटें आपकी वैसे ही बची रहेंगी और वैसे की वैसी आप उसे अगली वैकेंसी में ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर ये चीज़ सरकार को समझनी चाहिए। और देखिए रेल मंत्री जो है हमारे, वो हर एक चीज़ पर तो यहाँ पर अगर कोई नई ट्रेन की लॉन्चिंग भी है तो वहाँ तो वो पहुँच जाते हैं, यानी कि छोटी छोटी चीज़ों पर वो हर जगह यहाँ पर एक्टिव रहते हैं। लेकिन यहाँ दस लाख प्लस ट्वीट यहाँ पर छात्र कर चुके हैं, तीन बार ट्विटर कैंपेन हो चुका है पिछले पंद्रह से बीस दिनों के अंदर, लेकिन अभी तक यहाँ पर इस पर ना कोई बातचीत यहाँ पर रेल मंत्री कर रहे हैं, ना कोई यहाँ पर इसके ऊपर कोई क्लैरिफिकेशन दे रहे हैं। तो यहाँ पर ये इस चीज़ को क्या समझेगा छात्र आखिर? आप खुद बता दीजिए आपके माइंड में क्या चल रहा है कि आखिर जो रेल मंत्री हैं आखिर क्या चाहते हैं? क्या छात्रों का दर्द उन्हें दिखाई नहीं दे रहा है? पहले तो आप अपनी कमियां छुपाने के लिए यहाँ पर जो है वैकेंसी के नाम पर पूरी वैकेंसी को यहाँ पर एक पंचवर्षीय योजना बना देते हैं, और जब आप ये एग्ज़ाम नहीं ले पाते हैं टाइम पर तो उसके बाद आप जो है ऐसी चीज़ें करके अगली वैकेंसी के लिए एक रोड मैप तैयार करते हैं कि अगली वैकेंसी में इन पदों को ऐड कर दिया जाएगा। तो अब आप खुद ही बताइए कि किस तरह से यहाँ पर छात्र जो है अपना आक्रोश यहाँ पर व्यक्त करेगा। आपको ट्विटर कैंपेन कर लिया छात्र ने, इतनी बार आपके सामने जो है शांतिपूर्वक तरीके से बात रख ली, अब छात्र करे तो क्या करे? क्या छात्र यहाँ पर ट्विटर कैंपेन ही करने आया है और वो छात्र का दर्द आपको दिखाई नहीं दे रहा है जो कि यहाँ पर पिछले चार साल से पाँच साल से यहाँ पर तैयारी कर रहा है? आपकी तैयारी के चक्कर में, यानी कि आपके एक एग्जाम के चक्कर में वो छात्र का पूरा का पूरा जीवन बर्बाद हो गया, क्योंकि ऐसे छात्र जिसकी एज उस टाइम पर तीस साल थी, आज वो पैंतीस साल का होने जा रहा है, लेकिन अभी तक उसे ये पता नहीं है कि इस वैकेंसी का जो कंप्लीशन है, इस वैकेंसी की जो अपॉइंटमेंट है वो यहाँ पर कब होगी। अब आप यहाँ पर देखिए, आप जो है कभी भी यहाँ पर जो है अपनी चेंजिंग कर देते हैं चीज़ों में, कभी भी आप अपने नोटिफिकेशन को चेंज कर देते हैं। शुरुआत में आपने कहा दो गुना, फिर आप डेढ़ गुना पर आ गए, फिर आप वन पॉइंट जीरो फाइव पर आ गए और फिर वन बाई वन रेशियो पर आ गए। अब यहाँ पर ऐसी चीज़ें यहाँ पर बार बार हो रही हैं। और फिर उसके बाद देखिए, आप एक तो अपना प्रोसीजर को टाइम पर नहीं करते हैं, दूसरी बात आप सबसे बड़ी बात जो है एग्जाम कैलेंडर आपका नहीं रहता है रेलवे वैकेंसी को लेकर। क्या एस एस सी यहाँ पर एग्जाम को टाइम पर नहीं कराता है? एस एस सी भी यहाँ पर देखिए अपना पूरा कैलेंडर जारी करता है, आई बी पी एस अपना पूरा कैलेंडर जारी करता है, कोई स्टेट एग्जाम भी अगर लेता है तो स्टेट एग्जाम में भी यहाँ पर प्रॉपर तरीके से जो है पूरी डेट्स यहाँ पर मेंशन की होती हैं। और लेकिन आप जो है सिर्फ रेलवे की वैकेंसी को ही ऐसा पॉलिटिकल व्यू क्यों दिया जाता है? रेलवे की वैकेंसी को एक पंचवर्षीय योजना की तरह क्यों रखा जाता है? रेलवे की वैकेंसी को यहाँ पर हर बार चुनाव के टाइम पर ही क्यों लग के आया जाता है और अगले चुनाव तक इसे खींचा क्यों जाता है? ये चीज़ का तो क्लैरिफिकेशन होना चाहिए।
क्या रेलवे के छात्रों के साथ इसी तरह का छलावा, इसी तरह का धोखा होता रहेगा? और अगर ये वेटिंग लिस्ट अब नहीं दी गई ना, तो यहाँ पर बहुत सारे छात्रों के साथ बहुत बड़ा यहाँ पर जो है खिलवाड़ हो जाएगा। क्योंकि देखिए बहुत सारे छात्र जिनकी एज यहाँ पर 30 साल उस समय पर थी 2019 के टाइम पर, वो अब ओवर एज हो गए हैं और 2 या 3 नंबर से वो यहाँ पर डीवी की कट ऑफ में नंबर आने से, यानी कि डीवी की मेरिट में आने से यहाँ पर रह गए हैं। उन्होंने देखिए सीबीटी दिया, पूरे 4 साल अपनी ज़िंदगी के इस वाले एग्जाम को दिए, 4 साल बाद एग्जाम होता है, वो भी किस वजह से होता है? ट्विटर कैंपेन करने की वजह से होता है। और रिजल्ट आता है ट्विटर कैंपेन करने की वजह से आता है, रिवाइज रिजल्ट आता है ट्विटर कैंपेन करने की वजह से आता है। अब यहाँ पर वेटिंग लिस्ट की बात है तो वेटिंग लिस्ट यहाँ पर सभी एग्जाम में जब दी जाती है तो आप इतने एक रेलवे group d के एग्जाम में वेटिंग लिस्ट क्यों नहीं दे सकते हैं? अब वेटिंग लिस्ट के लिए भी यहाँ पर छात्र को ट्विटर कैंपेन करना पड़ता है। अब उसकी एज भी यहाँ निकल गई है, अब वो कोई और एग्जाम भी यहाँ पर नहीं दे सकता है और इस एग्जाम से भी वो चला गया है, क्योंकि उसकी पूरी मेंटलिटी थी कि इस एग्जाम को मैं निकाल लूँगा तो कुछ अपने घर का भला कर पाऊँगा, कुछ अपने जो माँ बाप है या अपने जो बड़े हैं उनके लिए कुछ कर पाऊँगा। लेकिन नहीं, आपने उसको कहीं का नहीं छोड़ा, क्योंकि आज 4 साल 5 साल उसे हो गए हैं तैयारी करते हुए और अब उसकी एज भी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है, वो ओवर एज हो गया है। अब यहाँ पर इस एग्जाम का सीबीटी निकालने के बाद, पीईटी निकालने के बाद भी उसे जॉब नहीं मिलेगी, क्योंकि आपने वेटिंग लिस्ट का प्रावधान ही नहीं रखा है। और अब जो सीटें अगर बाद में रह भी जाती हैं तो वो उस सीटों का क्या कर लेगा, क्योंकि वो तो कट ऑफ से बाहर हो चुका है, उसके तो 3 नंबर कम थे, तो क्या उसके अंदर क्षमता नहीं थी कि वो इस जॉब को ले सके? बिल्कुल क्षमता थी। अगर कोई कैंडिडेट यहाँ पर छोड़कर जाता है, यहाँ पर अगर जो पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार जो सीटें आप यहाँ पर अपने बैकलॉग में रख लेंगे और उसे अगली वैकेंसी में जोड़ेंगे, क्या उन वेटिंग लिस्ट वाले कैंडिडेट को वो सीटें नहीं दी जा सकती थी? बिल्कुल दी जा सकती थी, लेकिन आपने वेटिंग लिस्ट का प्रावधान ही हटा दिया। क्या यहाँ पर कभी भी ऐसा हुआ है किसी एग्जाम में कि अगर यहाँ 100 कैंडिडेट बुलाए हैं डीवी के अंदर तो पूरे के पूरे 100 कैंडिडेट यहाँ पर डीवी देने पहुंच जाएंगे? जब आप एग्जाम कराते हैं तो एग्जाम के अंदर जब 1.25 करोड़ यानी कि यहाँ पर 1 करोड़ 25 लाख स्टूडेंट फॉर्म भरता है और एग्जाम देने यहाँ पर 70-80 लाख स्टूडेंट ही पहुंचता है, यानी कि ये है कि एग्जाम देने जब इतना कम स्टूडेंट पहुंच रहा है, यानी कि 60% से लेकर 65% के बीच की अटेंडेंस यहाँ पर हाईएस्ट अटेंडेंस थी, और कई बार तो अटेंडेंस यहाँ पर 40, 45 और 50 के बीच यहाँ पर सिमट गई कई जोन से, यानी कि एग्जाम देने ही जब पूरा कैंडिडेट नहीं पहुंचता है, फिर उसके बाद पीईटी के अंदर भी यहाँ पर अटेंडेंस इतनी ज़्यादा नहीं थी, हालांकि 80% 90% के बीच की अटेंडेंस कहीं कहीं जोन से यहाँ पर देखने को मिली, लेकिन पीईटी के बाद यहाँ पर डीवी के अंदर जो है 100% अटेंडेंस कैसे दिख जाएगी? और फिर उसके ऊपर आपने रूल रखा है कि 1/1 रेशियो में कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, यानी कि सिर्फ उतने ही कैंडिडेट बुलाए जाएंगे जितनी की सीटें हैं। अगर आपको उतने ही कैंडिडेट अगर बुलाने थे जितनी की आपकी सीटें थी, तो फिर आप क्यों यहाँ पर छात्रों के साथ खिलवाड़ करते हैं पीईटी करवा के? पीईटी के अंदर क्यों आप 3 गुना कैंडिडेट को बुलाते हैं? पीईटी के अंदर भी आप सिर्फ 1.5 गुना कैंडिडेट को बुलाइए, जिसमें से 0.5 कैंडिडेट यहाँ पर बाहर हो जाएंगे और यहाँ पर सिर्फ आपके पास 1/1 रेशियो में ही कैंडिडेट बचेंगे, और फिर उन 1/1 रेशियो को जो कैंडिडेट है उनको डायरेक्ट आप ज्वाइनिंग दे दीजिए, यानी कि डायरेक्ट आप डीवी मेडिकल करा के उन्हें डायरेक्ट ज्वाइनिंग दे दीजिए। आप क्यों यहाँ पर 3 गुना कैंडिडेट को पीईटी में बुलाते हैं, क्यों उनके भावनाओं के साथ खेलते हैं? 3 गुना कैंडिडेट आपने पीईटी में बुलवाए और उसके बाद आप उन्हें जो है यहाँ पर बाहर कर देते हैं, डीवी के अंदर आप उन्हें बाहर कर देते हैं, क्योंकि हमें तो सिर्फ इतने ही कैंडिडेट चाहिए जितनी वैकेंसी है। क्या वेटिंग लिस्ट रखकर आप यहाँ पर कैंडिडेट को एक मौका नहीं दे सकते हैं? आपको भी पता है कि यहाँ पर 5 महीने बाद, 6 महीने बाद, 7 महीने बाद रेलवे group d की जॉब को छोड़कर जाने वाले कैंडिडेट काफ़ी सारे हैं।
क्योंकि यहाँ पर रेलवे group d की जॉब ऐसी भी जॉब नहीं है कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है ये बहुत प्रेस्टिजियस जॉब हो, जो कि बहुत प्रतिष्ठित यहाँ पर सरकारी नौकरी हो। यहाँ पर देखिए इस जॉब में सभी कैंडिडेट को पता है कि बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करना पड़ता है और काफ़ी सारे कैंडिडेट यहाँ पर अगर उन्हें अपने स्टेट में जॉब मिल रही होगी तो वो यहाँ पर इस जॉब को छोड़कर ही जाएंगे। अगर कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसे यहाँ पर एनटीपीसी में जॉब मिल रही होगी, इससे अपर पोस्ट पर जॉब मिल रही होगी, तो क्या वो group d की जॉब को छोड़कर नहीं जाएगा? वो हंड्रेड परसेंट जॉब को छोड़कर जाएगा। अगर यहाँ पर मान लीजिए किसी कैंडिडेट का सीजीएल में सिलेक्शन हो रखा है, किसी कैंडिडेट का एमटीएस में सिलेक्शन हो रखा है, किसी कैंडिडेट का यहाँ पर एसएससी जीडी में सिलेक्शन हो रखा है, किसी स्टेट एग्जाम की जॉब में सिलेक्शन हो रखा है और वहां पर पेंडिंग पड़ा हुआ है, तो वो एक बार तो group d को ज्वाइन कर लेगा, लेकिन कुछ महीनों बाद और साल भर बाद हो सकता है जैसे उसका वहां पर ज्वाइनिंग का कॉल लेटर आ जाएगा वो यहाँ पर छोड़कर चला जाएगा। उस केस में वो सीट का होगा क्या? आप इस पर तो कम से कम क्लैरिफिकेशन दीजिए। आप हर चीज़ को यहाँ पर जो है हर चीज़ पर आप नज़र रखते हैं, लेकिन आपको छात्रों को जब दस लाख प्लस या ग्यारह लाख प्लस छात्र यहाँ पर आपको ट्वीट करते हैं, टैग करते हैं, अलग अलग तरीके से यहाँ पर अपनी बात रखते हैं, इतने बड़े बड़े न्यूज़ चैनल के साथ बात करके आपके सामने अपना मुद्दा रखते हैं, उसके बाद भी आपको छात्रों का एक दर्द सुनाई नहीं दे रहा है और उसके बीच आप जो है वेटिंग लिस्ट के मामले को इतना हल्के में लेकर चल रहे हैं। देखिए छात्रों के साथ आप जैसा कर रहे हैं ना, तो देखिएगा छात्र जो है, छात्र की जो शक्ति है ये यहाँ पर आपको कुछ अलग ही रंग यहाँ पर दिखा सकती है। तो इसीलिए यहाँ पर मैं आपसे सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, ये वीडियो जहाँ तक भी पहुँचेगा वहाँ तक एक चीज़ यहाँ समझ में आनी चाहिए। जितने भी हमारे बड़े यूट्यूबर्स हैं, देखिए आप सब लोग, आप सब लोगों से मुझे कोई शिकायत नहीं है, लेकिन शिकायत सिर्फ इस चीज़ की है कि आप लोग यहाँ पर जब आपको अपना कोर्स चलाना होता है, जब आप लोगों को यहाँ पर अपने नए नए बैचेस लॉन्च करने होते हैं, तब तो आप स्टूडेंट को यहाँ पर बार बार जो है उस वीडियो को लेकर आते हैं, बार बार रोज के रोज आप एक एक वीडियो बना देते हैं उस चीज़ पर। लेकिन जब यहाँ वेटिंग लिस्ट की बात आ रही है, जब यहाँ छात्रों के समर्थन की बात आ रही है, तब आप यहाँ पर आगे नहीं आते हैं। तो ये एक दुख की बात है। जब आप इतना बड़ा चैनल आपने खड़ा किया है, उन छात्रों की वजह से आपका आज चैनल इतना बड़ा हुआ है, और आज जब उन्हें आपकी ज़रूरत है तो आप यहाँ पर आगे आकर वेटिंग लिस्ट के मुद्दे पर उनके साथ खड़े नहीं होते हैं, उनसे उनके उनकी जो बात है वो आप आगे तक नहीं पहुँचाते हैं। वेटिंग लिस्ट यहाँ पर कितनी ज़रूरी है ये आप भी जानते हैं, और वेटिंग लिस्ट से यहाँ पर कितने सारे छात्रों का भला हो सकता है ये आप भी जानते हैं। लेकिन दुख है इस बात का कि आप बड़े एजुकेटर्स जो है वो आगे क्यों नहीं आ रहे हैं। और यहाँ जितने भी स्टूडेंट का, जितने भी टीचर्स का यहाँ पर सपोर्ट रहा, उन सब के लिए मैं दिल से thanks कहना चाहता हूँ कि आपने इन छात्रों का सहयोग दिया। और यहाँ देखिए आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर ये वेटिंग लिस्ट छात्रों को मिल गई तो उसके बाद देख लीजिएगा आप जितने भी चैनल्स हैं या जितने भी जो अलग अलग यहाँ पर जो है लोग हैं वो यहाँ पर अपना क्रेडिट लेने आ जाएंगे कि हमने यहाँ पर जो है आपकी वेटिंग लिस्ट दिलवाई है। लेकिन जो सच है वो आपके सामने ही है कि वेटिंग लिस्ट के लिए यहाँ पर कौन आगे आ रहा है और कौन यहाँ पर पीछे हट रहा है। तो इसीलिए आप लोग जो हैं, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक चीज़ कीजिएगा कि यहाँ पर लगातार जो है यहाँ पर टैग करते रहिएगा, लगातार यहाँ पर ट्विटर कैंपेन करते रहिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको वेटिंग लिस्ट लेनी है। वेटिंग लिस्ट लेने के बाद आपका जॉब यहाँ पर पक्का हो जाएगा, नहीं तो ये वैकेंसी जो है जितनी भी सीटें बची रह जाएंगी आपकी चालीस पचास हज़ार, ये अगली वैकेंसी में जोड़ दी जाएंगी और अगली वैकेंसी जो है वो आपको डेढ़ लाख प्लस देखने को मिलेगी। और फिर सरकार ये कहेगी कि हमने यहाँ देखिए रेलवे में बहुत सारे अवसर दिए हैं, रेलवे के अंदर ज़बरदस्त तरह का रोजगार हमने इस बार भी दिया है, यानी कि हमने रेलवे में बम्पर वैकेंसीज यहाँ पर निकाल कर दी हैं। लेकिन बम्पर वैकेंसी तो निकाल कर दी है, लेकिन चार साल पाँच साल में आप एक वैकेंसी को पूरा कराते हैं और उसके बाद यहाँ पर छात्रों से ली गई फीस अभी तक रिफंड नहीं की गई है। ये चीज़ भी छात्र ध्यान रखें। तो एक एक चीज़ का जवाब आपको देना है, आप ही छात्र हैं, आप ही युवा शक्ति हैं, आप यहाँ पर जवाब देंगे। देखिए हम यहाँ पर कोई जवाब नहीं दे सकते हैं, आप ही की शक्ति है जो कि यहाँ पर आगे जवाब देने के काबिल है। तो इसीलिए यहाँ पर आपको अपनी वेटिंग लिस्ट लेकर ही रहना है, क्योंकि आपके साथ यहाँ पर जो छलावा हो रहा है, जो खिलवाड़ हो रहा है, ऐसा खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। अगर देखिए इस बार अगर आपने यहाँ पर जो है वेटिंग लिस्ट नहीं ली तो अगली बार यहाँ पर पीईटी में हो सकता है कि जो नई वैकेंसी यहाँ निकाली जाए उसके पीईटी में आपके तीन गुना की बजाय दो गुना कैंडिडेट कर दिए जाएंगे, यानी कि तीन गुना कैंडिडेट भी यहाँ पर पास करने का फॉर्मूला हटा दिया जाएगा। अगली बार जो पीईटी है उसके अंदर दो गुना कैंडिडेट ही पास किए जाएंगे। लेकिन अगर आपने वेटिंग लिस्ट के मामले को सुलझा लिया तो अगली वैकेंसी में बिल्कुल वही चीज़ें चलेंगी जो कि इस वैकेंसी में चल रही हैं। लेकिन अब अभी अगर आप प्रेशर में आ गए, अभी अगर आप यहाँ पर हार गए वेटिंग लिस्ट के मामले में, तो अगली वैकेंसी के अंदर भी कई सारे फेरबदल आपको देखने को मिल सकते हैं, ये बात तय है। तो इसीलिए सारी चीज़ें सोच समझ कर कीजिएगा और वेटिंग लिस्ट को लेकर रहिएगा। वेटिंग लिस्ट आपका अधिकार है, क्योंकि जब हर एग्जाम के अंदर वेटिंग लिस्ट होती है तो इस एग्जाम में यहाँ पर वेटिंग लिस्ट क्यों नहीं हो सकती है, क्योंकि इस एग्जाम का जो पैटर्न है या फिर हम कहें कि ये जो जॉब है इतना हेक्टिक भरा जॉब है कि यहाँ पर कैंडिडेट छोड़कर ही जाता है। छः महीने, सात महीने, साल भर, डेढ़ साल के अंदर जो कैंडिडेट है अगर उसे इससे ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो वो यहाँ पर छोड़कर ही जाता है, जिस केस में यहाँ पर काफ़ी सारी सीटें खाली रह ही जाती हैं। और ये हमेशा देखा गया है और कोई ये नई बात नहीं है, क्योंकि हर एक व्यक्ति यहाँ पर अच्छे से अच्छे की कोशिश करता ही रहता है कि उसे थोड़ा और अच्छी चीज़ें यहाँ पर मिल जाए, तो यहाँ पर अच्छे के प्रयास में वो इस जॉब को छोड़कर जाता ही जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर वेटिंग लिस्ट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने आपको अभी भी कह रहा हूँ कि वेटिंग लिस्ट के पीछे पड़े रहिएगा, वेटिंग लिस्ट लेकर ही रहिएगा, किसी भी हालत में आपको वेटिंग लिस्ट लेकर ही रहनी है। फिर भी अगर कोई यहाँ पर आपका सवाल रह गया हो, कोई आपका डाउट रह गया हो, नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर सकते हैं। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सबसे पहले तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पर नीचे हमने हमारा इंस्टाग्राम लिंक दे रखा है, वहाँ से डायरेक्ट जुड़कर आप हमें डीएम भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।